Hello guys, welcome back to my new video. में बात करने वाले हैं bank nifty के बारे में कि कल किस तरीके से हमारा मार्केट परफॉर्म कर सकता है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट, हमने कल आपको बताया था परसों सैटरडे की वीडियो में कि मार्केट हमारा गैप अप ओपन हो सकता है। हमने ये भी बताया था मार्केट हमें ऊपर की रैली दिखा सकता है एंड मार्केट ने वैसा ही किया। जाएंगे टेलीग्राम पर तो थोड़ा सा ऊपर जाते हैं और आपको बताते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ये रही हमारी वीडियो। तो इन वीडियोस में मैंने आपको क्लियर कट बताया था मार्केट अपसाइड का मोमेंटम दिखा सकता है, क्यों दिखा सकता है, क्यों नहीं दिखा सकता, सारे रीजंस बताए थे। उसके बाद आज मॉर्निंग में आप लोग को मैंने प्लान भी बताया कि मार्केट में क्या हो तो आपको क्या करना है, किसके ऊपर प्लान करना है nifty फिफ्टी में, किसके ऊपर या नीचे प्लान करना है आपको bank nifty में। ठीक है, हमने इसके बीच में कुछ ट्रेड बनाई। पहली ट्रेड बनी हमारी मात्र 25 पॉइंट कुछ की, दूसरी ट्रेड बनी हमारी 35 प्लस पॉइंट की। बड़ा कुछ बना नहीं क्योंकि मार्केट में बड़े मूव्स आए नहीं। 9 से 10 के बीच में मैं एक्टिव नहीं था, इस वजह से मॉर्निंग का मूव मेरे से मिस हुआ। लेकिन हमारे कुछ अच्छे मेंबर्स जो समझ रहे हैं, जो सीख रहे हैं, उन्होंने मॉर्निंग में बढ़िया प्रॉफिट किया। देख सकते हो आप लोग, आपके सामने ट्रेड्स हैं जो मैंने दिए वो और जो उन्होंने खुद से किया। इंपॉर्टेंट ये है कि वो जो खुद से कर रहे हैं, सीख रहे हैं, वो मेरे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रखता है, क्योंकि मैं लाइफ टाइम तो साथ नहीं रह सकता ना किसी के, लेकिन वो जो मेरे से सीख लेंगे, समझ लेंगे, वो उनके साथ लाइफ टाइम रहने वाला है। अब बात करें मार्केट की, तो मार्केट ने क्या किया उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। इंपॉर्टेंट क्यों है बात करना, सो that आपको समझ में आए कि हमने किस बारे में प्लान किया था सैटरडे को। हमने आपको बोला था मार्केट गैप अप होगा, हमने बोला था मार्केट हमारा गैप अप होने के बाद डाउन आए, वहाँ से मार्केट रिवर्स होगा, तब हम ट्रेड प्लान करेंगे। तो आपका ट्रेड प्लान इस कैंडल के ऊपर हो जाना चाहिए था फॉर श्योर, और वहाँ से आपको एक बढ़िया मोमेंटम देखने को मिला। हालांकि काफ़ी ज़्यादा हिचकोले ले रहा था। ये लेवल है पचास हज़ार एक सौ पचास का और ये लेवल है पचास हज़ार तीन सौ का। ऑलमोस्ट डेढ़ सौ पॉइंट का मूव था यहाँ पे, जो आप कैप्चर कर सकते थे अगर आप मेरे से कनेक्टेड होते टेलीग्राम पर। दिक्कत कहाँ पे आई है? दिक्कत आई है ये कैंडल्स में। क्यों दिक्कत आई है इन कैंडल्स में? क्योंकि इसमें आपको विक्स बहुत सारी देखने को मिल रही हैं, बड़ी बड़ी, और ये कभी भी मार्केट को श्योरिटी नहीं देती हैं। And that is the reason कि मार्केट यहाँ से फॉल कर गया। ठीक है, एक और ट्रेड आप यहाँ देखो, हमने ट्रेड कहाँ बनाया, एक ये ट्रेड बनाया, एक यहाँ पे ट्रेड बनाया। यहाँ पर भी हमारा ट्रेड था, बट प्रॉब्लम क्या हुई ना, मार्केट का इस टाइम में प्रीमियम का डिके हुआ साइडवेज मार्केट के अंदर, और यहाँ पे वो एग्जीक्यूट ही नहीं हुआ टिल दो पैंतालीस, दो पचास, क्योंकि उसके बाद हम काम नहीं करते हैं, हम हीरो ज़ीरो नहीं करते हैं, हम भैया नॉर्मल डेली नॉर्मल तरीके से काम करते हैं। ओके फाइन, तो आप लोग को जो प्लान बताया था वो बताया था इसके नीचे जाना है। तो क्या मार्केट हमारा इसके नीचे गया, इस कैंडल के नीचे नहीं गया। कब गया? यहाँ पे गया है। तो क्या मैटर करेगा ये वाला एरिया? नहीं। अगर यहाँ पे बोल रहा हूँ तो इस टाइम जोन में ही जाना चाहिए मेरे भाई, ऐसा नहीं है कि दिन के एंड में जाएगा तो आप ट्रेड लोगे तो कुछ होगा, नो। तो ये हमारा ट्रेड बना नहीं, कॉल साइड का प्लान था वो भी हमारा ट्रेड बना नहीं, इसलिए हम पूरे दिन बस वेट करते रहे अपने प्राइस एक्शन का, और मार्केट ने अच्छा मूव करके नहीं दिया। कितने पॉइंट में मार्केट मूव किया है? इक्यावन हज़ार तीन सौ।
और इक्यावन हज़ार सौ, यानी कि टू हंड्रेड पॉइंट्स में, ठीक है। तो ज़्यादा बड़ा मूव आया नहीं, लेकिन हाँ मार्केट हमारा nifty पच्चीस हज़ार पे आ गया है, तो congratulation for that. And let's see कि कल कैसा हमारा मार्केट रहता है। मार्केट हमारा मेरी नज़र में यहाँ कहीं तक आना चाहिए था, थोड़ा सा ऊपर रह गया, but it's fine, it's not a big deal. Almost almost day low के आसपास मार्केट क्लोज किया है ऊपर से रिजेक्शन लेके। हमारा कल का जो प्लानिंग रहने वाला है वो कहाँ पे रहेगा, वो रहने वाला है ये जो लेवल्स है ना, ये लेवल्स इसके ऊपर, यानी कि इक्यावन हज़ार दो सौ के ऊपर सस्टेन करेगा तब हम सोचेंगे किस तरीके से प्लान करना है, और इक्यावन हज़ार तीन सौ के ऊपर। इस बीच में अगर हमको बीस पचास पॉइंट का कोई स्कैल्प मिलता है तो हम ज़रूर बनाएंगे। उसके अलावा अगर हमारा मार्केट इक्यावन हज़ार सौ निकालता है ना, तो हम वापस से प्लान करेंगे इक्यावन हज़ार के लिए। मार्केट हमको इक्यावन हज़ार का लेवल दिखा सकता है, ये ध्यान रखना, मार्केट वापस ये रेंज में आ सकता है, ठीक है। इस रेंज के लिए हम प्लान करेंगे इस लेवल के नीचे और इस लेवल के ऊपर, then इस लेवल के ऊपर, ठीक है। बाकी इस एरिया में आपको कोई काम नहीं करना है, इस एरिया को आप अवॉइड कर दो, ये आपके लिए बहुत ही रिस्की एरिया रहने वाला है, तो इसमें मत काम करो। बाकी तो जो आपको होगा वो टेलीग्राम पर मैं बताऊंगा। तो आपका काम क्या है, टेलीग्राम को ज्वाइन करना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन पूछो जो आपका डाउट हो, वीडियो को लाइक करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। मार्केट बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होता जा रहा है, लोग बहुत ज़्यादा लॉसेस कर रहे हैं, तो उनसे बचो। एंड अगर कुछ नहीं समझ में आए तो आप मेरे से कनेक्ट करके पूछ सकते हो अगर कुछ आपको डाउट है तो। Thank you so much.